बिहार विधानसभा चुनाव का लगभग एक साल होना अभी बाकी है, मगर बिहार के राजनीति हलकों में उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। दोस्तों, <clears throat> इसी कड़ी में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि भाजपा के बड़े नेता ने आज स्पष्ट कर दिया कि नीतीश कुमार जी अब अगले बिहार के मुख्यमंत्री नहीं होंगे। दोस्तों, आप देखना प्रारंभ कर चुके हैं Khabar hi khabar, motivational channel by B N Y, मैं विवेकानंद यादव। आज भाजपा के बड़े नेता और Mlc sanjay पासवान ने स्पष्ट रूप से कहा कि बिहार विधानसभा का चुनाव एक साल लगभग बाकी है होना, लेकिन अब नीतीश कुमार जी को <clears throat> बिहार की गद्दी छोड़कर केंद्र में खाली स्थान पड़ा हुआ है Jdu के लिए, वहां जाकर इन्हें मंत्री पद संभालना चाहिए और यह पूर्व में भी केंद्र में थे और यहाँ की गद्दी इन्हें छोड़ देनी चाहिए और यहाँ भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार मुख्यमंत्री बनेंगे। क्योंकि आम वोटरों में यह चर्चा है कि केंद्र सरकार जो फैसला लेती है उस फैसला का नीतीश कुमार जी विरोध करते हैं। ऐसी स्थिति में चूंकि जनता के बीच में विश्वास बना रहे और जनता भारतीय जनता पार्टी और Jdu के बीच में दरार न समझे और जनता भटके नहीं, इसलिए त्याग करना होगा नीतीश कुमार जी को। और स्पष्ट रूप से उन्होंने कहा कि अगला मुख्यमंत्री बिहार का भारतीय जनता पार्टी के होने चाहिए और होंगे, इसलिए उन्हें केंद्र जाने की सलाह दी जा रही है। नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में नीतीश कुमार जी काम करें केंद्र में जाकर, वह ज्यादा बेहतर होगा। तीन सौ सत्तर धारा, तीन तलाक, एन आर सी, सारे मुद्दे पर नीतीश कुमार जी का स्टैंड स्पष्ट नहीं रहा और उन्होंने और उनकी पार्टी ने विरोध किया। और बैनर पोस्टर में कहा जाता है कि ठीक है नीतीश कुमार, तो काम चलाऊ होने से बिहार का विकास नहीं होगा। ठीक है मतलब काम चल रहा है, नीतीश कुमार जी ठीक हैं, जनता ठीक है, समझ है कि काम चलाऊ मुख्यमंत्री हैं, इसलिए अब बिहार को काम चलाऊ मुख्यमंत्री नहीं चाहिए। बढ़िया काम हो, बेहतर काम हो, अपराध पर नियंत्रण हो, इसलिए अब भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री को यह सीट मिलनी चाहिए। और दूसरी बात उन्होंने यह भी संजय पासवान ने कहा कि जब जीतन राम मांझी को उन्होंने मुख्यमंत्री बनाया और उन पर विश्वास दिखाया बनाकर, और किस कारण से वो फिर अलग हुए उसमें नहीं जाना है। इसलिए जब पंद्रह साल से इन्होंने शासन बिहार में करना प्रारंभ किया और पूरा हो रहा है, अब इन्हें भारतीय जनता पार्टी पर विश्वास जगाना होगा और विश्वास करना होगा और भारतीय जनता पार्टी के लिए इन्हें त्याग करना चाहिए और भाजपा के मुख्यमंत्री हों, यही कार्यकर्ता नेतागण सारे लोग चाहते हैं और नीतीश कुमार जी केंद्र में चले जाएं। क्योंकि मैंने पूर्व में भी कई वीडियो आप लोगों को, श्रोताओं को दिया कि भारतीय जनता पार्टी और Jdu के बीच में खटपट चल रहा अच्छा नहीं है, राग अलग अलग अलापा जाता है, आपस में बहुत ज्यादा खाई बन चुका है। चूंकि उन्होंने यह भी कहा कि डिप्टी सी एम का पद कब तक संभाला जाए, Jdu डिप्टी सी एम रहे और मुख्यमंत्री भाजपा के रहे, एन डी ए में वो हैं, संबंध भी बना रहेगा, जनता का विश्वास भी बना रहेगा और एन डी ए में जुड़े हैं, जुड़े रहें और मुख्यमंत्री हो जाएं भाजपा के। तो इससे साफ स्पष्ट होता है कि कहीं न कहीं नीतीश कुमार जी के सर पर तलवार लटकी हुई है। इन्हें अब अगले चुनाव में मुख्यमंत्री बनने में काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि देश स्तर पर भारतीय जनता पार्टी अपना पैर पसार चुकी है और बिहार में डिप्टी सी एम का पद नहीं चाहिए, अब उन्हें मुख्यमंत्री का पद चाहिए। मैंने इस विषय में कई वीडियो जारी किया और मैंने कहा था कि अब स्थिति बद से बदतर होती जा रही है और अच्छा नहीं है। आने वाले चुनाव के वक्त आते आते यह क्लियर होगा कि बिहार के मुख्यमंत्री अब भाजपा के होंगे, जो स्पष्ट आज संजय पासवान ने कर दिया। मेरी दी हुई सारी वीडियो, अब मेरी दी हुई सारी कही गई सारी बातें आज सत्य प्रतीत होता जा रहा है, इसलिए कि आज संजय पासवान ने स्पष्ट कर दिया। दोस्तों, मैं जांचा परखा हुआ, जानकर समझकर बुझकर सत्य बात आपके सामने रखने का प्रयास करता हूं और सत्यता के साथ आपके सामने रखता हूं समाचार। आज मेरी यह समाचार भी सत्य हुई कि नीतीश कुमार जी अगले मुख्यमंत्री अब बिहार के नहीं होंगे। दोस्तों, मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।